तो अभी अपन ने देखा कि ये हमारे जल से संबंधित कुछ शब्दावली जो ये विभाजित करती है कि हमारे जल की कहां कहां पर पौधों को उपलब्धता होने वाली है। अब अपन आगे देखते हैं। देखो तो हमारा जो मृदा जल है उसको सामान्यतः दो भागों में विभाजित किया गया, एक फिजिकल यानी कि भौतिक और एक है हमारा बायोलॉजिकल यानी कि ठीक। सबसे पहले अगर हम इसका भौतिक वर्गीकरण देखते हैं तो जल को तीन भागों में बांटा गया है। नंबर फर्स्ट गुरुत्वाकर्षण जल, सेकेंड केशिका जल और थर्ड आता है आपका आर्द्रता ग्राही जल। ठीक है, अगर गुरुत्वाकर्षण जल की बात करें तो ये 0.0 बार से लेके 0 से लेके 0.33 बार, ठीक है, 0 से लेके 0.33 बार के बीच में ये पाया जाता है और ये जल पौधों को उपलब्ध नहीं होता, उपलब्ध नहीं होता। ठीक है, केशिका जल की बात करें तो ये minus zero point three three bar से लेके माइनस इकतीस बार तक पाया जाता है। ठीक है, और ये पौधों को उपलब्ध होने वाला एकमात्र जल है, इसको बोलते हैं उपलब्ध जल। इसको क्या बोलते हैं? उपलब्ध जल। और थर्ड आता है आपका आर्द्रताग्राही जल, जो कि माइनस इकतीस बार से अधिक तनाव पर होगा और ये वाष्प रूप में पाया जाता है, वाष्प रूप में, और ये भी कभी पौधों को उपलब्ध नहीं होता। तो पौधों को उपलब्ध होने वाला जो एकमात्र जल है वो कौन सा है? केशिका जल, जो कि क्षेत्र क्षमता से आर्द्रता ग्राही गुणांक, आर्द्रता ग्राही गुणांक के मध्य पाया जाता है। कहां पाया जाता है बेटा ये? तो ये पाया जाता है हमारा क्षेत्र क्षमता से लेके आर्द्रताग्राही गुणांक के मध्य, जिसको केशिका जल बोलते हैं, 0.33 बार से 31 बार के बीच में, और ये पौधों को उपलब्ध होने वाला एकमात्र जल है। उसके बाद आता है हमारे पास जल का जैविक वर्गीकरण। तो अगर हम इसके अकॉर्डिंग देखते हैं तो जल तीन प्रकार का होता है, उपलब्ध जल, दूसरा आ जाएगा अनुपलब्ध जल, और थर्ड आ जाएगा सुपर फ्लेवस जल। ठीक है, अगर उपलब्ध जल की बात करें तो जो 0.33 बार से, से 15 बार के बीच में पाया जाने वाला जल, जल है वो आपका कौन सा जल होगा? तो वो हो जाएगा आपका उपलब्ध जल। अनुपलब्ध जल की बात करें तो अनुपलब्ध जल कौन सा होगा? जो आपका माइनस फिफ्टीन बार के आगे है, माइनस फिफ्टीन बार से जो आपका जल उपलब्ध होगा, पाया जाएगा वो अनुपलब्ध जल है, और 0.33 बार से जो बियॉन्ड आपका जल है वो है आपका सुपर फ्लेवस जल, जो बहकर वॉश आउट हो जाता है। तो यहां से एक इंपॉर्टेंट चीज हमारे को याद रखनी है कि जो हमारा उपलब्ध जल है वो 0.33 बार से 15 बार के बीच में है। अब आपको जो ध्यान रखने वाली बात है वो देखो, अगर मैं केशिका जल की बात करूं तो केशिका जल कहां पाया जा रहा है? ये पाया जा रहा है आपका 0.33 बार से लेके 31 बार के बीच में। ठीक है, 0.33 से 31 बार के बीच में केशिका जल है। अगर इधर वाले वर्गीकरण के अनुसार जाते हैं तो जो आपका उपलब्ध जल है वो कहां पाया जा रहा है? तो उपलब्ध जल पाया जा रहा है आपका 0.33 बार से लेके 15 बार के बीच में। ठीक है, 15 बार के बीच में आपका जल हो रहा है वो उपलब्ध जल। लेकिन अब आपको एक चीज ध्यान रखनी है, क्योंकि केशिका जल भी पौधों को उपलब्ध होता है, इस कारण इसको भी उपलब्ध जल बोलते हैं। लेकिन अगर कभी एग्जामिनर आपसे तनाव पूछेगा तो वो यहां उपलब्ध जल के अकॉर्डिंग पूछे तो 0.33 बार से लेके 15 बार, लेकिन अगर केशिका जल के अकॉर्डिंग पूछे तो 0.33 से लेके 31 बार के बीच में आपका क्या होगा, तनाव होगा। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, बच्चे बहुत ज्यादा गलती करके आते हैं यहाँ पे कि सर उपलब्ध जल, केशिका जल कोई तो उपलब्ध जल बोलते हैं और वो तो 0.33 बार से 31 बार के बीच में पाया जाता है, बिल्कुल बोलते हैं बेटा, लेकिन अगर उसको ये तनाव पूछना होगा तो वो एग्जाम में आपको केशिका जल के नाम से पूछेगा। लेकिन अगर 0.33 बार से 15 बार के बीच की बात की जाए तो वो आपका कौन सा जल होगा, तो वो होगा बेटा आपका उपलब्ध जल। तो एक बार इससे जो क्वेश्चंस आपके मृदा जल से बनते हैं उसको अपन थोड़ा सा समराइज करते हैं। नंबर वन, एक तो आपसे पूछा जाएगा ससंजन। ससंजन यानी कि समान अणुओं के मध्य, समान अणुओं के मध्य जो पाया जाने वाला बल है उसको बोलते हैं ससंजन। और एक होता है आपका आसंजन। आसंजन मतलब असमान अणु, असमान अणुओं के मध्य जो पाया जाने वाला बल है वो आपका कौन सा बल होगा, तो वो होगा आसंजन बल। ठीक है, उसके बाद आ जाएगी आपकी संतृप्त अवस्था। संतृप्त अवस्था क्या होती है, जिसको अपन इंग्लिश में सेचुरेशन कैपेसिटी बोलते हैं। तो देखिए बेटा, इस अवस्था पर आपका मृदा तनाव जीरो बार होगा और आपके जो छोटे एवं बड़े रंध्र हैं वो सब किससे भरे हुए होंगे, वो भरे हुए होंगे बेटा जल से। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका क्षेत्र क्षमता। तो क्षेत्र क्षमता पर तनाव minus zero point three three bar, छोटे में वायु, हाँ छोटे में जल, सॉरी, बड़े में क्या होगी, वायु। यहां पर जल उपलब्धता हंड्रेड परसेंट, इस कारण हम इसको क्या बोलेंगे, ऊपरी सीमा। इसको अपन क्या बोलेंगे, ऊपरी सीमा, जल उपलब्धता। और मृदा नमी का निर्धारण 48 से बहत्तर घंटे बाद करेंगे। इस अवस्था पर मृदा नमी का निर्धारण 48 से बहत्तर घंटे बाद करेंगे। इसके बाद आता है पीडब्ल्यूपी। पीडब्ल्यूपी पे मृदा तनाव माइनस फिफ्टीन बार होता है। यहां पर बड़े में और छोटे में दोनों जगह क्या आ जाएगी आपकी वायु। जल की उपलब्धता वो हो जाएगी बेटा नगण्य। ठीक है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, निचली सीमा। और जो इसका सूचक पौधा है, कौन का सूचक पौधा, वो है आपका सूरजमुखी। लेकिन इस अवस्था पर पौधे की मृत्यु नहीं होगी।
ठीक है, और एक लास्ट यूडब्ल्यूपी, यहाँ पे पौधों की क्या हो जाएगी? मृत्यु हो जाएगी, तनाव माइनस सिक्सटीन बार। क्लियर? तो ये हमारे इससे पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको ध्यान रखने हैं। और इस पूरे चैप्टर में से सबसे फेमस जो दो क्वेश्चन है वो है आपका बेटा, एक तो केशिका जल, केशिका जल जो पाया जाता है 0.33 बार से लेके 31 बार के बीच में, और एक आपसे अगर कभी पूछा जाए तो वो जल है आपका उपलब्ध जल जो कि पाया जाता है 0.33 बार से लेके 15 बार के बीच में। ठीक है, तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपको मृदा जल से ध्यान रखने हैं।